चार साल की छोटी बच्ची डीम साहब के सामने लगाने लगी निशाना, बेटियों के होसले देख, डीम साहब भी हुए हैरान, गौर से देख लिजे इस तस्वीर को, जिस उम्र के बच्चे पूरे दिन खेल और कुद में बरबाद करते हैं, वहाँ ये बच्चिया तीर अं करने के लिए गया के डीम भी लागातार मेहनत कर रहे हैं, चलिए पूरी कहाने आगे बताते हैं, उससे पहले वीडियो को सेर कर दीजे, और इस छोटी सी बच्ची के समान में दो सब्ध कमेंट बॉक्स में जरूर लिखेंगे, और वीडियो को जादा जादा सेर जरूर कर जिला पताधिकारी ने बताया की, जीम का सारा एक्यूप्मेंट लाया गया है, कुछ दिन पहले जीम का सारा सामान उपकरन यहां आ चुका था, जिससे आज सेट अप करा कर उसे चालू कराया गया है, यह काफी खुशी की बात है, अब खेलो इंडिया के बच्चों के साथ आम लोग भी जीम का भरपूर परयोग करेंगे, यहां तिरंदाजी के बच्चों से भी बातचीत किया गया, यहां चार साल के मुरूबाले दो बच्चियां काफी बढ़िया तरीके से तिरंदाजी कर रही है, यह देखकर काफी खुशी मिली है, और तिरंदाजी में जो भ बरपूर परियोग हो एवं उसका मेंटेनेस भी सही तरीके से हो इसके पहचात सीवू कुमारी जिसके उमर महद 4 साल है उनके द्वारा डीम सहब के सामने तिरंदाजी का खेल दिखाया गया जिसे देखकर जिलापताधिकारी काफी खुस हुई और उन्होंने सुभकामना दे जान शुरू किया है इसमें कुछ नया एक्पिंस लगाया गया और पहले एक्पिंस आ गया था लेकिन बहुत दिन से चालू नहीं हो पाया था आज पोरा सटप करते चालू कराया गया है जो पुशी की बात है और में समस्ता में की लोग इसका भी परकूर प्योग करेंगे साथ ही हम लोगों ने जो आर्चरी के बच्चे हैं उनके साथ भी वार्ता किया और बहुत खुशी की बात है कि चार साल के बच्ची दो बच्ची है इसमें एक सक्षन का जीम अलड़ी यूश भो रहा है और इसमें हम लोग एक समत्थी बनाने के लिए बने अर्वदेश द है समिति बना करके उनके देख रेक में इसके संचार करें वह आगे की प्रतिया है अभी मेरा उदेश है था कि बहुत दून से पड़ा हुआ था उसको चालू करें इसके बाद कैसे आगे बढ़ना है उसका अम लोग उसका रिस्टेशन कराना होगा और अभी तो पब्ली के इसके लिए अम लोग उपन किये हुगा लेकिन रिस्टेशन करा करके उसके बाद उसके उसके बच्चे हैं और खेलों इंडिया के बच्चे हैं उनके लिए बिल्टु मुफ्तर आएगा वो लोग आकर कर सकते हैं जहां तक पब्ली की जो ओपन टाइम क्या रहेगा उसका अब भी रहे गाई या नहीं यह सब के लिए अम लोग आगे लिए